आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले एक अपील, कोरोना संक्रमण को देखते हुए आपसे अपील है कि लापरवाही न बरतें और इन आसान उपायों का पालन कर सुरक्षित रहें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ, साफ सफाई रखें और टीका अवश्य लगवाएँ। लोगों को कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव। सबसे पहले मुख्य समाचार। सभी को टीका लगाने के लिए केंद्र सरकार ने दिया चौवालीस करोड़ कोविड टीके खरीदने का आदेश। प्रदेश के आठ जिलों सहित देश भर के आकांक्षी जिलों में शुरू हुआ सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान। इंदौर के कोदरिया गाँव में टीकाकरण को प्रोत्साहित करने के लिए इनामी योजना और राज्य में वर्षा का दौर जारी, आज भी अधिकतर जिलों में हो सकती है बारिश। अब समाचार विस्तार से। सरकार ने सभी को टीका लगाने का लक्ष्य हासिल करने के लिए वैक्सीन खरीदने का नया आदेश दिया है। इस साल दिसंबर के अंत तक चौवालीस करोड़ कोविड के टीके उपलब्ध होंगे। इनमें पच्चीस करोड़ कोविशील्ड और उन्नीस करोड़ कोवैक्सीन शामिल हैं। प्रधानमंत्री की सभी को निःशुल्क टीका लगाने की घोषणा के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ INDIA से पच्चीस करोड़ और भारत बायोटेक से उन्नीस करोड़ वैक्सीन खरीदने का आदेश दिया है। सरकार ने तीस करोड़ बायोलॉजिकल ई टीके खरीदने का भी आदेश दिया है। ये टीके सितंबर में उपलब्ध होंगे। नीति आयोग और पीरामल फाउंडेशन ने 112 आकांक्षी जिलों में कल से सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान शुरू किया है। इसमें प्रदेश के आठ जिले भी शामिल हैं। ये अभियान ऐसे कोविड मरीजों को घर पर देखभाल उपलब्ध कराने में जिला प्रशासन की सहायता के लिए शुरू किया गया है, जिनमें संक्रमण के लक्षण नहीं हैं या हल्के लक्षण हैं। अभियान के तहत बीस लाख नागरिकों को घर पर स्वास्थ्य देखभाल उपलब्ध कराई जाएगी। एक हजार से अधिक स्थानीय और गैर सरकारी संगठन की साझेदारी में जिला मजिस्ट्रेट इस अभियान का नेतृत्व करेंगे। इस अभियान में कोविड मरीजों की कॉल सुनने और जवाब देने के लिए एक लाख से अधिक स्वयंसेवकों को सूचीबद्ध और प्रशिक्षित किया जाएगा। कोरोना संक्रमण से रोजगार धंधे सहित अन्य क्षेत्रों में आई गिरावट के कारण नागरिकों को नगरीय निकायों के करों और उपभोक्ता प्रभारों के भुगतान में आ रही कठिनाई के मद्देनजर राज्य सरकार ने विभिन्न करों के अधिभार में छूट देने का निर्णय लिया है। संपत्ति कर के अधिभार में श्रेणीवार पच्चीस से सौ फीसदी की छूट मिलेगी। इसी तरह की छूट भू भाटक किराये और जल उपभोक्ता प्रभार और जलकर में भी दी जाएगी। इकतीस अगस्त तक लंबित देय राशि का भुगतान करने वाले लोगों को ही ये छूट मिलेगी। ये छूट मात्र अधिभार पर लागू होगी।
प्रदेश में समर्थन मूल्य पर मूंग का उपार्जन पन्द्रह जून से आरंभ कर दिया जाएगा। ग्रीष्मकालीन मूंग के दामों में आ रही कमी को देखते हुए न्यूनतम समर्थन मूल्य सात हजार एक सौ छियानवे रूपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। खरीदी नब्बे दिन जारी रहेगी। प्रदेश के पच्चीस जिलों में चार लाख सतहत्तर हजार हेक्टेयर में ग्रीष्मकालीन मूंग होती है। इस वर्ष छह लाख छप्पन हजार मीट्रिक टन मूंग उत्पादन संभावित है। भारतीय खाद्य निगम एफसीआई रिश्वत मामले में सीबीआई की एक टीम ने जबलपुर के तीन ट्रांसपोर्टर्स के यहां पांच घंटे तक कार्रवाई की। एक अन्य टीम नरसिंहपुर भी पहुंची। जबलपुर सीबीआई एसपी पीके पांडे ने बताया कि ये पूरी कार्रवाई भोपाल सीबीआई टीम ने की है। बताया जाता है कि सीबीआई ने भोपाल, विदिशा, खंडवा, झाबुआ और महाराष्ट्र के नांदेड़ और जलगांव में भी छापे मारे हैं। हास्य कलाकार पवन छिब्बर ने लोगों से अपील की है कि वैक्सीन जरूर लगवाएं।
जानी मैं पवन छिब्बर आपके बीच में ये संदेश आपके लिए दे रहा हूँ। वैक्सीन लगाइए, टीका लगाइए, अपने और अपने परिवार को सुरक्षित कीजिए। दुकानदार भाइयों, आपसे निवेदन है कि दुकान में अगर कोई बिना मास्क लिए पहने आपके यहाँ आए तो न उसे सामान दे और बिना मास्क के आप भी दुकान न खोलें। और सबसे बड़ी चीज है, बिना टीकाकरण के ना दुकान खोले और न किसी को सामान दें। और परिवार के साथ महिलाएं, बहन, बेटियां, बच्चे, भाई सब मिलकर घर के परिवार के लोगों के साथ मिलकर टीका जरूर लगाएं।
समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। इंदौर जिले के ग्राम कोदरिया में ग्रामीणों को कोविड वैक्सीन टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित करने के लिए इनामी योजना शुरू की गई है। सरपंच अनुराधा जोशी ने बताया कि वैक्सीन लगाने वाले ग्रामीणों को कूपन दिए जा रहे हैं। बीस जून को इनामी योजना का परिणाम घोषित किया जाएगा। इनमें पहला पुरस्कार वॉशिंग मशीन, दूसरा कूलर और तीसरा मिक्सर रखा गया है। इसके अलावा भी अन्य प्रोत्साहन पुरस्कार रखे गए हैं। प्रदेश में बीते 24 घंटों में कोरोना के 535 नए प्रकरण आए हैं, जबकि एक हजार तीन सौ छिहत्तर व्यक्ति स्वस्थ हुए हैं। राज्य में सक्रिय मरीजों की संख्या सात हजार नौ सौ तिरासी रह गई है। प्रदेश की सात दिनों की औसत संक्रमण दर शून्य दशमलव नौ फीसदी है। प्रदेश में सात जिलों में कोरोना के दस से अधिक नए प्रकरण आए हैं। इंदौर में एक सौ उन्यासी, भोपाल में एक सौ चौबीस, जबलपुर में छियालीस, रतलाम में तेरह, ग्वालियर में बारह, खरगोन में ग्यारह और अनूपपुर में ग्यारह नए प्रकरण सामने आए हैं। देश के केवल पांच जिलों इंदौर, भोपाल, जबलपुर, रतलाम और बैतूल जिलों में एक प्रतिशत से अधिक साप्ताहिक संक्रमण दर है।
वहीं छह जिलों अलीराजपुर, भिंड, छतरपुर, कटनी, सिंगरौली, टीकमगढ़ में कोरोना का कोई प्रकरण नहीं आया है। अलीराजपुर कोरोना मुक्त है। इंदौर जिले में प्रदेश की सबसे बड़ी सब्जी मंडी में आज से तीन दिवसीय टीकाकरण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। सतना में आज से पूरा बाजार खुलेगा। मंदसौर में छह व्यक्ति संक्रमित मिले, जबकि पैंतीस व्यक्ति स्वस्थ होकर घर लौटे। श्योपुर में एक भी पॉजिटिव मरीज नहीं आया है। वहीं ग्यारह मरीज डिस्चार्ज हुए हैं। धार में चार नए मरीज मिले, जबकि इक्कीस रोगी ठीक हुए हैं। शाजापुर में छह व्यक्तियों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई और छियालीस मरीजों को डिस्चार्ज किया गया। खंडवा में पंद्रह बच्चों को मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन बाल कल्याण योजना का लाभ दिलाया जा रहा है। प्रदेश में पिछले एक सप्ताह से प्री मानसून गतिविधियों के चलते लगातार बारिश का दौर जारी है। कल भी राजधानी भोपाल को शाम से देर रात तक बारिश ने तरबतर कर दिया, जबकि प्रदेश के कटनी, छिंदवाड़ा और देवास समेत कई हिस्सों में जोरदार बारिश हुई है। मौसम विभाग ने अगले चौबीस घंटों के दौरान जबलपुर, होशंगाबाद, भोपाल संभाग के जिलों में और बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, धार, इंदौर, शाजापुर, अनूपपुर, शहडोल, डिंडौरी में वर्षा या गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। माना जा रहा है कि 20 जून तक प्रदेश में मानसून दस्तक दे देगा। भारत और श्रीलंका के बीच तीन एकदिवसीय और तीन ट्वेंटी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला का कार्यक्रम घोषित हो गया है। तीन एकदिवसीय मैच तेरह, सोलह और अठारह जुलाई को खेले जाएंगे। वहीं ट्वेंटी ट्वेंटी श्रृंखला का पहला मैच इक्कीस जुलाई को, दूसरा तेईस जुलाई और तीसरा और अंतिम मैच पच्चीस जुलाई को खेला जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सरकार ने कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण मृत सरकारी कर्मचारियों के परिजनों को जल्द पेंशन देने के निर्देश दिए हैं। सैनिक स्कूल रीवा के अठारह छात्रों का वर्ष 2020-21 के दौरान राष्ट्रीय रक्षा अकादमी और नौसेना अकादमी में चयन हुआ है। शिक्षा का अधिकार कानून के तहत निजी स्कूलों की प्रथम कक्षा में निःशुल्क प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन 10 जून से किए जा सकेंगे। कोरोना संक्रमण की प्रभावी रोकथाम के लिए चार राज्यों में अंतर्राज्यीय बस सेवा का परिवहन अब पंद्रह जून तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। सरकार ने विद्युत कंपनियों में कार्यरत सभी कर्मचारियों की समस्याओं का निराकरण पंद्रह जुलाई तक करने के निर्देश दिए हैं। भोपाल के स्वयंसेवी संगठन कोरोना जागरूकता के लिए कल से बाजार खुलने के साथ ही जागरूकता में सहयोग करेंगे। डिंडौरी कलेक्टर ने लोक निर्माण विभाग, आरईएस विभाग और पीएचई विभाग द्वारा किए जा रहे निर्माण कार्यों में अनिवार्य रूप से वृक्षारोपण करने के निर्देश दिए हैं। खंडवा में 16 जून से 15 अगस्त तक मत्स्याखेट प्रतिबंधित रहेगा। बैतूल के मुलताई में सड़क किनारे खड़े ट्रक से बाइक की टक्कर में तीन लोगों की घटनास्थल पर मौत हो गई। आगर मालवा के सालरिया गौ अभ्यारण्य परिसर में वन विभाग द्वारा 10 हेक्टेयर में बायोडायवर्सिटी पार्क बनाया जाएगा। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।